नमस्कार मित्रांनो, नमस्कार. चला, एक 5 मिनिट थोडंसं लेट झाला, कारण का माझ्याकडे विद्युत सप्लाय नव्हता इथे. तर मित्रांनो, आपण लास्ट पिरियडमध्ये moment of inertia of a solid cylinder आपण लर्न केलेला आहे. त्यानुसार आता आपण इथे पुढचा बीट आपण पाहत आहोत आणि तो म्हणजे angular momentum and its conservation, म्हणजे रोटेशनल डायनामिक्समधला हा पुढचा भाग आहे. म्हणजे जुन्या अभ्यासक्रमानुसार हा रोटेशनल मोशनमधला हा पुढचा पार्ट आहे. ओके, तर अशा स्वरूपामध्ये आपण या संदर्भात काही बारकावे, काही अडचणी आपण काही असतील तर तुम्ही माझ्याशी डिस्कस करू शकता, चर्चा करू शकता. अगर जो भी कुछ आपकी शंकाएं हैं तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, मैं आपके लिए 24 our ready हूँ. ओके बच्चों, मैं आपको और एक रिक्वेस्ट करता हूँ, अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, यानी कि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा और आप ईच एंड एवरी वीडियो देख पाओगे. और इस तरह से मैं जब भी कभी लाइव सेशन के लिए आऊँगा उस वक्त आपको डायरेक्टली बिफोर 30 मिनट बिफोर आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और आप उसके बाद जब मैं वीडियो लाइव शुरू करूंगा उस वक्त और एक नोटिफिकेशन आपको मिलता है, यानी कि इस तरह से दो नोटिफिकेशन आपको मिलते हैं और आप ईच एंड एवरी वीडियो आप इजी तरह से देख सकते हैं. तो दोस्तों, ये अगर जो भी कुछ बच्चे अभी तक लाइव नहीं है उन सब बच्चों तक आप लिंक भेज सकते हैं, आप सबके तरफ लिंक भेज दो. देखते हैं कितने आए हैं, अभी तक तो 39 लाइव है. ओके, मैं सबका नाम बाद में लेने वाला हूँ पीरियड ख़त्म होने के बाद. माविश खान, रमज़ान वगैरह. ओके, सिंगर लेखांत है, hi sir, good evening, good evening बेटा. मुकेश ढोबळे, मानसी मोगरगे, राहुल जाधव, ओके रे, श्रेया बोंडारे, प्रिया लंजेवार, राजेंद्र रुईकर, ओके, गीता भोसगे, विजय शिंदे, ज्योतिराम भोसले. कृपया फक्त प्रश्नांची चॅटिंग करा. <clears throat> बरोबर आहे, फक्त प्रश्न टाका, फक्त प्रश्न. तुम्हाला काय अडचण असेल तर प्रश्नांची जर चॅटिंग केलात तर निश्चितच ज्योतिराम भोसले सर आहेत, बहुतेकदा सरांनी खूप चांगल्या प्रकारची इथं माहिती सांगितली. फक्त प्रश्न जर टाकलात तर निश्चितच बरं वाटेल आणि मी जो काय प्रश्न विचारेल त्या प्रश्नांची फक्त उत्तरं द्या. व्हिडिओच्या शेवटी मी सर्वांची नावं घेईन. सध्याच्या स्थितीमध्ये बरेच जण लाईव्ह आहेत, 51 लाईव्ह आलेले आहेत विद्यार्थी. आता वेळ न दवडता आपण सीधा डायरेक्ट टीचिंगला सुरुवात करूया, कारण का वेळ न दवडता. ओके, सर्वांचा आपण शेवटी लाईव्हला ना संपल्यावर आपण नावं घेऊया कोण कोण होते ते. आता मात्र इथं शक्य होणार नाही, कारण का व्हिडिओ आपणास लेट होतोय मग पुन्हा. चला, angular momentum and its conservation हा बीट आपणास इथे पाहायचा आहे. Means we are going to see angular momentum and its conservation. Angular momentum का आपको डेरिवेशन देना है और उसके बारे में उसका जो कुछ भी कंजर्वेशन है उसका भी डेरिवेशन मैं आपको देने वाला हूं. ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं.
Derive an expression for angular momentum of rigid rotating body. अगर कोई रिजिड रोटेटिंग बॉडी है तो उसका angular momentum हम किस तरह से डिटरमाइन कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको ये यहाँ डेफिनेशन दे रहा हूँ। देखो लीनियर मोमेंटम, पहले हम पढ़ते हैं कि लीनियर मोमेंटम बोले तो क्या, लीनियर मोमेंटम हम किसे कहते हैं। तो देखो लीनियर मोमेंटम सिंपल सी डेफिनेशन है, खाली प्रोडक्ट है ये, यानी कि गुणाकार है। The product of mass of body and its linear velocity is called linear momentum. ये देखो the product of, product बोले तो मल्टीप्लीकेशन ऑफ किसका है, मास ऑफ the body, यानी कि जिस बॉडी का हम angular momentum वगैरह डिटरमाइन करने वाले हैं उसका mass of body and its linear velocity, mass और उसकी लीनियर वेलोसिटी दोनों का ये प्रोडक्ट है, is called linear momentum. अगर आपको लीनियर मोमेंटम मालूम नहीं है, पता नहीं है, तो आपको angular momentum डिटरमाइन करना नहीं आता। इसलिए आपको angular momentum, ये लीनियर मोमेंटम डिटरमाइन करने के लिए आपको ये दोनों चीजें मालूम होनी चाहिए, मास ऑफ बॉडी यानी कि mass of body m and its linear velocity that is the v, ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन यानी कि that is equals to p, और p बोले तो क्या है, लीनियर मोमेंटम है। ये देखो इस तरह से vector p is equals to m into vector v, vector p is equals to vector p equals to m into vector v. Why this is vector? Because इसे डायरेक्शन और यानी कि डायरेक्शन की यहां बहुत जरूरी होती है, अगर डायरेक्शन नहीं तो हम इसे इंडिकेट नहीं कर सकते। वेलोसिटी डिटरमाइन करने के लिए आपको डायरेक्शन की बहुत जरूरी होती है, इसलिए इनके ऊपर डायरेक्शन दिखाया जाता है, यानी कि वेक्टर फॉर्म है। ओके, यूनिट है इसका किलोग्राम मीटर पर सेकेंड है, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। ये देखो ये यूनिट क्यों है, मास का यूनिट है किलोग्राम और वेलोसिटी का यूनिट है मीटर पर सेकेंड। तो ये रहा किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, इस तरह से इसका यूनिट आता है। मैं थोड़ा परसों एक स्टूडेंट ने बोलने की वजह से थोड़ा सा हैंडराइटिंग के ऊपर मैं भी थोड़ा सा ध्यान दे रहा हूँ, क्योंकि आपकी तरफ से ही मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। क्योंकि मैं थोड़ा सा फास्ट पढ़ाता था, फास्ट लिखता था, लेकिन चलो सोचा मैं भी चला थोड़ा सा धीरे लिखूं। तो सीजीएस यूनिट है इसका, देखो ग्राम, ये देखो इसका सीजीएस है, 1 किलोग्राम है, किलोग्राम के जगह हम यहाँ ग्राम लिखेंगे, मीटर है तो मीटर के लिए हम सेंटीमीटर इस्तेमाल करेंगे, और सेकंड का सीजीएस एमकेएस दोनों का भी सेम ही है। ओके, डायमेंशन है इसके m raise to 1, m raise to n बोले, m बोले तो मास, मास कैपिटल एम है तो ये एक यूनिट है। अगर वहां किलोग्राम स्क्वायर होता तो m raise to 2 होता, लेकिन खाली ये मास एक है। उसके बाद मीटर है, देखो सेंटीमीटर मीटर है, मीटर बोले तो लेंथ मेजरमेंट करने के लिए तो L raise to length, length के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, सिंबल एल इस्तेमाल करते हैं। और सेकंड यानी कि टाइम मेजरमेंट करने के लिए हम यहाँ टी का इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरह से m raise to 1, L raise to 1 and T raise to -1।
T raise to -1। -1 क्यों है? क्योंकि ये छेदामध्ये असतं, लक्षात घ्या, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड छेदस्थानी है। अगर आपको डायरेक्टली लिखना चाहते किलोग्राम मीटर, सॉरी इस तरह से kilogram metre second raise to -1, इस तरह से आप अगर यूनिट लिखते हैं तो, अगर डायमेंशन लिखते हैं तो किलोग्राम के लिए एम लिखना पड़ेगा, एम रेस टू 1, यानी कि मीटर है तो लेंथ मेजर करते हैं एल रेस टू 1, और ये सेकंड है तो सेकंड के लिए टाइम आप टी इस्तेमाल करते हैं तो टी रेस टू -1, इस तरह से है। ओके, समझ में आया? ये मैंने क्या दिया आपको, लीनियर मोमेंटम दे दिया। ओके, इसके बाद हम देखते हैं angular momentum. तो angular momentum हम किस तरह से डिटरमाइन करते हैं, थोड़ा सा साथ में ही लिखा करो, थोड़ा सा स्लो ले रहा हूं मैं, कल से थोड़ा सा स्लो ले रहा हूं। The product of M I बोले तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया, किसका? The angular momentum. Angular momentum की डेफिनेशन मैं आपको दे रहा हूं। The product of moment of inertia of body, एक बॉडी का moment of inertia and its angular velocity. क्या है angular momentum, मैं आपको दिखा रहा हूं यहां। तो angular momentum means moment of inertia of a body and its angular velocity. Moment of inertia बोले तो आई और उसकी एंगुलर वेलोसिटी बोले तो अल्फा, ये दोनों का प्रोडक्ट है, यानी कि दोनों का मल्टीप्लीकेशन है। तो इसे क्या कहते हैं? This is called as angular momentum, this is called as angular momentum. और ये हम किससे इंडिकेट करते हैं, ये मेंशन करने के लिए, नोटेशन करने के लिए हम एल का इस्तेमाल करते हैं। तो L raise to 1, L raise to 1 है। ओके, और इसके बाद प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट किसका है, सॉरी ये मैं अल्फा लिख दिया वहां गलती से, अल्फा नहीं था, लीनियर एक्सेलरेशन लिख दिया मैंने। तो यहाँ एंगुलर वेलोसिटी है, एंगुलर वेलोसिटी लिखना है हमें यहाँ। तो एंगुलर वेलोसिटी क्या है, L equals to I into omega, omega बोले तो एंगुलर वेलोसिटी है। ओके, वहां मैं एंगुलर एक्सेलरेशन लिख दिया गलती से। तो L equals to I into omega, omega है। तो ये दोनों भी वेक्टर है। वेक्टर बोले तो यानी कि एंगुलर वेलोसिटी की भी एक डायरेक्शन रहती है, उसी डायरेक्शन में ये रोटेट होता है, और इसके डायरेक्शन होने की वजह से angular momentum की एक डायरेक्शन रहती है। और इसका यूनिट क्या है, तो देखो, the moment of linear momentum is called angular momentum. Moment of linear momentum, moment of linear momentum is called as angular momentum. ये डेफिनेशन अगर मार्क्स लेने के लिए ठीक है, लेकिन एक्चुअली आपको समझने के लिए ये डेफिनेशन एक्चुअल चाहिए, समझने के लिए एक्चुअल मैथमेटिकल डेफिनेशन है। क्या है? Moment of, sorry, the product of moment of inertia of body and its angular velocity is called angular momentum. ये दोनों का मल्टीप्लिकेशन है। ओके, तो इसके बाद ये लिखने के लिए क्या करते हैं हम, L equals to R P sine theta.
R P sine theta. Okay, moment of linear momentum is called angular momentum, यानी कि इसका मतलब क्या है, R into P sine theta. तो थीटा कितना है, तो थीटा हम यहाँ इस्तेमाल करते हैं, समझो 90 डिग्री ले लिया तो sine 90 is equals to 1 आता है। समझो हमने 90 डिग्री इस्तेमाल किया तो sine 90 is equals to 1 is equals to 1 बोले तो R into P आएगा। ओके, तो इस तरह से L into R P. Okay, और P आपको पता है, P क्या है, तो यहां मैंने डिटरमाइन करके दिया है आपको, P is equals to M V है। देखो P equals to M V है, अगर P equals to M V है तो इसका मल्टीप्लाई करने के बाद अगर ये टर्म अपन आप इधर लिखते हैं तो यानी कि L equals to I omega, then L equals to R P sine theta, but theta हमने क्या किया, थीटा 90 डिग्री लिया, तो थीटा 90 डिग्री लेने के बाद ये आया आर पी, तो P क्या है, तो ये P की वैल्यू हम अगर इधर लिखते हैं तो रिजल्टेंट वैल्यू हमारी बन जाती है इस तरह से L equals to R M V, L equals to R M V। ये देखो इस तरह से ये P की वैल्यू यहाँ R already है, तो P equals to P into R, हाँ P L equals to R into M V इस तरह से आएगा ये। ओके, लेकिन ये रहा <clears throat> momentum. Okay okay, तो इसका यूनिट क्या रहेगा, kilogram metre square per second. ये क्यों आएगा ऐसा, ऐसा क्यों आता है, तो ये R है। ओके, तो ये मास के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं, तो मास बोले तो ये रहा किलोग्राम, और ये जो R है ये भी डिस्टेंस है, इसलिए हम इसका भी इस्तेमाल यानी कि इस तरह से यूनिट में आपको यहाँ रिप्रेजेंट करके देता हूं। समझो किलोग्राम है तो हम इसे मास में रिप्रेजेंट करते हैं किलोग्राम। ओके, ये जो डिस्टेंस है ये किलोग्राम में इस्तेमाल करते हैं, this is the kilogram. Okay, ये जो डिस्टेंस है ये मीटर में रिप्रेजेंट करते हैं, और ये वेलोसिटी है, वेलोसिटी का यूनिट क्या है, तो वेलोसिटी का यूनिट है metre per second. Okay, metre per second है। तो हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसका कंबाइन करेंगे तो क्या आएगा, kilogram into metre square per second. और इसे हम अगर डिटेल्स में लिख देते हैं kilogram metre square per second, यानी कि सेकेंड के सर के ऊपर अगर हम माइनस साइन देते हैं तो पर सेकेंड इस तरह से होता है। अगर इसका डायमेंशन आप देना चाहते हैं, डायमेंशन, तो ये किलोग्राम है, किलोग्राम रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, मास कैपिटल एम का इस्तेमाल करते हैं। Okay, mass m raise to +1 है, +1 सॉरी +1 है। ओके, और ये मीटर है, मीटर है बोले तो एल रेस टू 2 है, और ये सेकंड है, second raise to time raise to -1 है। तो इस तरह से m raise to 1, okay, L raise to 2 और t raise to -1 आएगा, इस तरह से -1 आएगा। ओके, तो ये रहा डायमेंशंस। ओके, देखो m raise to 1, L raise to 2 और t raise to -1, ये रहा डायमेंशंस ऑफ angular momentum.
चलो और आगे देखते हैं हम इसके आगे का पॉइंट। समझ में आया क्या सबको? चलो बहुत सारे बच्चे, बहुत बहुत बच्चे आए इस लाइन लाइव के लिए, 63 बच्चे अभी तक तो आए हैं। ओके, इससे ज़्यादा भी होंगे लेकिन मैंने इधर देखा नहीं क्योंकि मेरा फुल्ली कंसंट्रेशन इधर है पढ़ाने में। ओके, तो इसके बाद लास्ट में आपका कृपया फक्त प्रश्नांची चॅटिंग करा। ओके, धन्यवाद सर, भोसले सर धन्यवाद। ओके, तो इसके बाद हम देखते हैं <clears throat> तो देखो एक्सप्रेशन फॉर angular momentum, यानी कि angular momentum का हम डिटर्मिनेशन करने वाले हैं। अभी हमने खाली डेफिनेशन दिया और छोटा सा एक इक्वेशन मैंने आपके लिए रेडी करके दिया है, लेकिन हम क्या करेंगे कि ये angular momentum किस तरह से हम डिटरमाइन कर सकते हैं। तो angular momentum डिटरमाइन करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, देखो suppose a rigid body rotating with constant angular velocity omega. Suppose a rigid body, समझो एक रिजिड बॉडी है, कौन सी भी एक रिजिड बॉडी आपके सामने मैं यहां दे रहा हूं, देखो इस तरह से एक रिजिड बॉडी है, इस तरह से एक रिजिड बॉडी, ओके, ये रिजिड बॉडी है, इसका मोमेंटम, angular momentum हमें डिटरमाइन करना है। तो हम क्या करना पड़ेगा, देखो suppose a rigid body rotating with a constant angular velocity, यानी कि एक कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से ये रिवॉल्व करती है। Okay, constant angular velocity, okay, constant angular velocity. तो एंगुलर वेलोसिटी क्या है, तो एंगुलर वेलोसिटी हमने यहां ओमेगा ली है, देखो। ओके, इसके बाद सपोज that जो शुरू में भी हमने जो कुछ भी पॉइंट लिए थे उसी तरह से सेम पॉइंट है, तीन पॉइंट तो एक जैसे है, सेम सेम जैसे, उसमें कुछ भी बदल करने की जरूरत नहीं है। Suppose that the rigid body consist of n particles of masses, suppose एक रिजिड बॉडी है और n number of particles है उसमें, यानी कि एक समझो मैं एक ऐसा एक रिजिड बॉडी बोले तो इस तरह से एक बॉडी है, ये मैं आपके सामने एक ग्लास दिखा रहा हूं, नहीं तो ये माउस भी लिया तो भी चलेगा, ये समझो इस तरह से ये माउस है। ओके, ये भी रिजिड बॉडी है, ये भी रिजिड बॉडी है। ओके, तो ये रिजिड बॉडी है तो इसमें जो कुछ भी पार्टिकल्स रहेंगे वो अपने जगह फिक्स रहेंगे, वो जगह नहीं बदलेंगे। जब ये बॉडी रोटेट होगी तो इसके पार्टिकल जगह नहीं बदलेंगे, अपने अपने जगह वो फिक्स रह जाएंगे। ओके, ये लेता हूँ दूसरी बॉडी, थोड़ी सी हमें मुझे रोटेट करने में थोड़ा सा ईजी जाएगा, नहीं तो गिलास में पानी है, वो पानी में ऐसा घुमाऊंगा तो पूरे यहाँ गिर जाएगा। ओके, तो इस तरह से अगर इसका हम रोटेशन करते हैं, अगर इस तरह से भी रोटेशन करते हैं तो अंदर जो कुछ भी पार्टिकल है वो रेस्पेक्टिव पोजीशन बदल नहीं सकते, यानी कि अपने अपने जगह पे वो फिक्स रहते हैं। अगर अपने जगह पे फिक्स रहते हैं तो क्या रहेगा, suppose that the rigid body consist of n number of particles, ये देखो n number of particles है ऑफ मासेस, जो भी कुछ मासेस है, एक m1 है, m2 है, mi and m1, mn, ये मैंने आपको ऑलरेडी दे चुका हूं मैं, यानी कि काइनेटिक एनर्जी डिटरमाइन करनी है। बहुत सारे इस तरह से हमने डेरिवेशन दिया है। सिचुएटेड एट डिस्टेंसेस, वो कितने डिस्टेंस पे है, एक है R1 distance पे, दूसरा है R2 के, यानी कि उनका रेस्पेक्टिव डिस्टेंस भी दिखाया मैंने यहाँ। Okay, R1, Ri and this one is the Rn from the axis of rotation, यानी कि वो एक्सिस ऑफ रोटेशन से उसका फिक्स डिस्टेंसेस मैंने दिखाया है। ओके, और क्या देखते हैं हम आगे का, इस तरह से देखो ये बॉडी के जो पार्टिकल्स है, पार्टिकल की सिचुएशन यानी कि जो पोजीशंस है, ये पोजीशंस मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ। ये देखो इनकी पोजीशंस है। ओके, ये पोजीशंस इस तरह से इनका रोटेशन का डायरेक्शन भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, यानी कि ये बॉडी इस तरह से रोटेट होती है, देखो। ओके, इस तरह से, यानी कि एक एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन इसका इस तरह से रोटेशन होता है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन ये बॉडी इस तरह से रोटेट होती है। अगर ये बॉडी इस तरह से रोटेट होती है तो उनकी जो कुछ भी पार्टिकल की पोजीशन है वो पार्टिकल अपनी जगह नहीं बदलते, अपनी पोजीशन नहीं बदलते, लेकिन वो जब एक्सिस ऑफ रोटेशन के उनका जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस हर एक पार्टिकल का अलग है। यानी कि M1 particle इसका डिस्टेंस है R1, M2 particle इसका डिस्टेंस है R2, जो Mn है इसका डिस्टेंस है Rn, और M जो I है इसका Rn है, और ये जो Mn रहेगा इसका डिस्टेंस रहेगा Rn रहेगा। ओके, और ये एक्सिस ऑफ रोटेशन से इसका जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस हर एक पार्टिकल का अलग है, यानी कि जो सेंटर के नजदीक आता है उसका रिवोल्यूशन का स्पीड कम रहता है। ओके, उसका जो डिस्टेंस रहता है वो जो रिवोल्यूशन करने की उसकी जो स्पीड रहती है वो कम रहती है, और जैसे जैसे हम एक्सिस ऑफ रोटेशन से दूर जाएंगे वैसे वैसे सरकमफेरेंस बढ़ता जाएगा, और सरकमफेरेंस बढ़ने के बाद उसकी लीनियर वेलोसिटी बढ़ जाएगी, क्योंकि सरकमफेरेंस बढ़ रहा है लेकिन रिवोल्यूशन करने के लिए जो कुछ भी पार्टिकल को जो टाइम है वो टाइम हर एक पार्टिकल का सेम है, यानी जो नजदीक है उसका भी टाइम सेम है और जो दूर है उसका भी सेम टाइम सेम है, यानी कि जो कुछ भी टाइम है सब पार्टिकल के लिए एक ही है, क्योंकि एक ही बॉडी रिजिड बॉडी और जगह नहीं बदलते, यानी कि उतने ही टाइम में उनको सब लोगों सब पार्टिकल को एक सर्कल करना कंपलसरी होता है। इसीलिए जो नियरेस्ट है उसकी वेलोसिटी कम रहेगी और जो दूर रहेगा उसकी वेलोसिटी ज्यादा रहेगी। इसीलिए हर एक पार्टिकल की वेलोसिटी, लीनियर वेलोसिटी डिफरेंट है। सो हम यहाँ मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ, देखो तो इस तरह से इनकी पोजीशंस में आपको यहाँ दिखा दिया। Okay, all particles of rigid body are at different distances पे। Okay, so the linear velocity of particle of mass m1 का लीनियर वेलोसिटी हम डिटरमाइन करेंगे। तो m1 का क्या रहेगा, तो देखो m1 का velocity v1 is equal to r1 omega. कौन सा पार्टिकल का मैं डिटरमाइन कर रहा हूं, चलो कौन सा पार्टिकल का, m1 particle का, जो शुरू में मैंने आपको बता दिया था m1 particle का जो कुछ भी है वो हम यहां डिटरमाइन कर रहे हैं। ओके, तो m1 particle की वेलोसिटी रहेगी v1। Okay, v1 equals to r1 omega है।
Okay, R1 omega, V1 is equals to R1 omega है, यानी कि ये फर्स्ट m1 particle की वेलोसिटी होगी। ओके, तो यहाँ R1 भी है और ओमेगा भी है, तो ओमेगा के बाद हम क्या करेंगे, the linear momentum of particle of mass m1 is, linear momentum of particle m1, m1 का लीनियर मोमेंटम हम डिटरमाइन करेंगे। इससे पहले मैंने आपको लीनियर मोमेंटम डिटरमाइन करने का इक्वेशन दे दिया है। तो L equals to क्या है, L equals to, तो L equals to है P1 equals, देखो linear momentum angular momentum का L equals to है, linear momentum P1 equals to m1 V1 है, linear momentum. Okay, linear momentum equals to mv है, linear momentum equals to mv है, तो mv के जगह mv, तो PV equals to mv है। ओके, PV equals to mv है, तो हम क्या करेंगे यहाँ, ये देखो इस तरह से, तो P <clears throat> तो V के इक्वेशन हम लिख देंगे। आपको पता है V equals to R omega है, V equals to R omega होने की वजह से अगर हम आप यहाँ लिख देते हैं तो इस तरह से P1 is equals to m1 R1 omega आएगा, m1 R1 omega आएगा। ओके, m1 R1 omega आने के बाद हम थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे, m1 R1 omega करेंगे। ये रहा लीनियर मोमेंटम। हमें क्या डिटरमाइन करना है, angular momentum डिटरमाइन करना है। तो angular momentum डिटरमाइन करने के लिए हम क्या करेंगे, जो नेक्स्ट स्टेप है इस तरह से ले लेंगे। तो angular momentum of particle of mass m1 particle, firstly हम m1 particle का ही पूरा डिटरमाइन करेंगे और उसके बाद वैसे ही m2, mn, mi इनका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम डिटरमाइन इजीली कर सकते हैं। So L1 equals to R1 P1 है, L1 equals to R1 P1 है, L1 equals to R1 P1 है। तो हम क्या करेंगे यहाँ L1 equals to, ये देखो R1 है, ये P1 की कीमत क्या है, तो P1 की कीमत यहाँ m1 R1 omega मैंने दे दी है, पहले से ही दे दी है। तो P1 की कीमत यानी कि ये जो कीमत है, ये कीमत हम इसके जगह लिखेंगे तो इक्वेशन हमारा आएगा L1 equals to R1 M1 R1 omega, क्योंकि यहाँ R1 है, सेपरेटली R1 लिखेंगे, लेकिन जब हम इसका कॉम्बिनेशन करेंगे तो कॉम्बिनेशन करने के बाद इसका angular momentum आएगा L1 equals to M1 R1 square omega, क्योंकि ये R1 है और ये R1 है, दोनों का मल्टीप्लिकेशन होगा, दोनों का मल्टीप्लिकेशन होगा यानी कि उनका जो कुछ स्क्वायर रहेगा, यानी कि उनका जो कुछ भी पावर रहेगा, पावर की एडिशन होगी। ओके, तो पावर क्या है, तो यहां आएगा m1 R1 square omega आएगा। This is the angular momentum of particle first, this is the angular momentum of particle first है। ओके, तो इसके बाद हम देखते हैं, देखो आगे का पॉइंट क्या रहेगा, तो all particles of rigid body are at different distances. देखो all particles of rigid body, जितने भी रिजिड बॉडी के पार्टिकल्स है, ओके, कैसे है वो rigid body are at different distances, उनका सबका डिफरेंट डिस्टेंस है, ये मैंने शुरू में ही आपको बता दिया है। और सबका डिफरेंट डिस्टेंस होने के वास्ते उनका जो कुछ भी लीनियर वेलोसिटी होगा वो लीनियर वेलोसिटी भी हर एक पार्टिकल की अलग रहेगी। अगर लीनियर वेलोसिटी सब पार्टिकल की अलग रहेगी तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट वन शुरू में हमने क्या किया, M1 particle का लीनियर एंगुलर यानी कि angular momentum हमने डिटरमाइन किया M1 particle का। M1 particle का डिटरमाइन करने के बाद अभी हम यहाँ L2 particle यानी कि M2 particle का डिटरमाइन करेंगे। लिख तो रहे ना सब बच्चे, लिख के लो भाई, लिख के लो, जल्दी जल्दी थोड़ा सा स्पीडली लिख के लिए तो भी चलेगा, बाद में आराम से बैठ के फिर करिए इसको। ओके, तो L2 equals to M2 R2 square omega, M2 R2 square omega. Okay, तो हम ये रहा M2 particle के लिए, इसके बाद MI particle के लिए, इतने बहुत सारे ऐसे पार्टिकल के हम ये जो बॉडी है ये बॉडी में इतने बहुत सारे पार्टिकल है कि हम काउंट नहीं कर सकते, इतने बहुत ज़्यादा पार्टिकल्स होते हैं। अगर इतने बहुत ज़्यादा पार्टिकल्स है तो उन्हें काउंट करने के लिए बहुत डिफिकल्टी हो सकती है, इसलिए हम खाली इंटीजर है, इंटीजर बोले तो बहुत सारे इंटीजर नंबर ऑफ पार्टिकल्स है, तो MI particle का मोमेंट angular momentum रहेगा L1 equals to MI RI square omega रहेगा। ओके, तो हमें क्या करना पड़ेगा, आपको पता है अगर M1, M2, MI और MN, ये आगे का कौन सा रहेगा, MN का रहेगा, इस तरह से MN का, तो Ln equals to MN RN square omega रहेगा। अगर आपको पूरे बॉडी का angular momentum डिटरमाइन करना है तो क्या करना पड़ता है ये आपको पता है। इसका angular momentum आपको डिटरमाइन करने के लिए सब इक्वेशन की आपको एडिशन करनी होगी। तो किस तरह से देखो, ये देखो, the angular momentum of rigid body is equal to sum of angular momentum of all particles. पूरे पार्टिकल्स का angular momentum का आपको क्या करना पड़ेगा, एडिशन करना पड़ेगा, सबकी बेरीज करनी पड़ेगी। अगर आप सबकी बेरीज करते हैं तो क्या आएगा, तो रिजल्टेंट angular momentum आएगा, that is the L, और L equals to L1 plus L2 plus LN plus dash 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 plus L, sorry ये LI plus dash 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 LN है। ओके, इस तरह से ये रहेगा angular momentum. ओके, तो इस तरह से L equals to, तो L equals to L1 plus L2 plus LI plus LN रहेगा, बरोबर है। तो इनका सबका अगर हम एडिशन करते हैं तो ये एडिशन इस तरह से डिटरमाइन करेंगे, तो क्या रहेगा, L equals to M1 R1 square omega plus M2 R2 square omega plus MI RI square omega और dash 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 MN RN square omega. Okay, इस तरह से ये आएगा। अब हम अगर अभी क्या करते हैं, इसका इन सब का एडिशन करने के बाद यहाँ कॉमन क्या आता है, तो यहाँ ओमेगा कॉमन है, देखो इस तरह से ये ओमेगा कॉमन है, तो ये ओमेगा कॉमन हम ले लेते हैं। तो ओमेगा कॉमन लेने के बाद जो बाकी बचता है उसे हम सेपरेटली ब्रैकेट में ले लेते हैं। M1 R1 square plus M2 R2 square dash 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 plus MI RI square plus dash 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 MN RN square into omega, इस तरह से आएगा ये। ओके, कुछ नेट का प्रॉब्लम था, शायद नेट का प्रॉब्लम था। विजय शिंदे सर डाऊट असेल तर कॉमेंट सेक्शनमध्येच विचारायचे का? होय, कॉमेंट सेक्शनमध्ये शेवटी त्याचं उत्तर तुम्हाला मिळून जाईल। ओके, और ये जो कॉमन है, ये जो ओमेगा है, ये सबका ओमेगा कॉमन आ जाएगा। ओके, इस तरह से। इसके बाद हम क्या करते हैं देखो, तो L equals to summation of M I R I square into omega आएगा। Summation of M I R I square, इसका समेशन। ओके, तो ये समेशन लेने के बाद आगे का हम लेते हैं इस तरह से, तो क्या आएगा, जो ये जो है ना summation of M I R I square, तो ये है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, यानी कि ये जो पूरा है ना, ये जो पूरा है इसके लिए हम क्या ले रहे हैं, this is the आई ले रहे हैं। ओके, तो हमें आगे का इक्वेशन क्या मिलता है देखो, L equals to ये जो सब है, ये जो इतना सब है, इसके लिए हम यहाँ समेशन करके इस तरह से समेशन किया और ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बरोबर लिख दिया, तो L equals to I omega आया। इनके लिए हमने क्या किया, I ले लिया और ये ओमेगा उसी सेम ओमेगा ले लिया हमने इस तरह से। तो angular momentum is equals to moment of inertia into angular velocity. Angular momentum is equals to, ये रहा इक्वेशन इस तरह से, L equals to I omega, I बोले तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया और ओमेगा बोले तो एंगुलर वेलोसिटी। इन दोनों का अगर हम प्रोडक्ट करते हैं तो angular momentum हम डिटरमाइन करते हैं। तो इस तरह से ये रहा angular momentum of a rotating body. अगर कोई बॉडी रोटेट हो रही है तो उसका angular momentum इस तरह से आता है। तो फाइनली हम क्या करते हैं यहां, ओके, तो इसके बाद है state the principle of conservation of angular momentum. Okay, state the principle of conservation of angular momentum, इसके बारे में हम थोड़ा सा बाद में लेते हैं, अभी थोड़ा सा नेट का कुछ तो मसला चालू है। ओके, तो दोस्तों इस तरह से मैंने आपका angular momentum का एक्सप्रेशन ले लिया और एक बार इसे हम थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, देखो इस तरह से। ओके, ये रहा पूरा इसका, और एक बार इसका रिवीजन करते हैं हम। तो देखो लीनियर मोमेंटम है, लीनियर मोमेंटम की डेफिनेशन क्या है, the product of mass of body and its linear velocity. इन दोनों का जो कुछ भी प्रोडक्ट रहेगा वो प्रोडक्ट बोले तो लीनियर मोमेंटम रहेगा। इसका यूनिट दिया है मैंने, उसका डायमेंशन भी दे दिया है, m raise to 1, L raise to 1, t raise to -1 है। इसके बाद angular momentum, इसकी डेफिनेशन है क्या, the product of moment of inertia of body and its angular velocity is called angular momentum है। ओके, तो this L vector L equals to I omega, इन दोनों का प्रोडक्ट दे दिया मैंने आपको, यानी कि फाइनली जो इक्वेशन आया था ये इक्वेशन इस तरह से आया है। ओके, तो moment of linear momentum is called angular momentum. इसके बाद L equals to R P into sine theta. Okay, तो P sine theta बोले तो आगे हम क्या करेंगे, L equals to R P, क्योंकि P is the M V है, अगर P equals to M V है तो इसका रिजल्टेंट इक्वेशन इस तरह से आएगा, P L equals to R M V।
RMV, this is the angular momentum. Okay, तो हमें आगे क्या है, इसका यूनिट दिया है kilogram metre square per second, CGS में gram centimetre square per second. इसका dimension m raise to 1, l raise to 1 और t raise to -1 है। L raise to 1, t raise to sorry m raise to 1, l raise to 2 और t raise to -1, इस तरह से इसका डायमेंशन है। ओके, तो ये रहा। ओके, इसके बाद हम देखते हैं, क्वेश्चन देना था मैं आपको। सपोज रिजिड बॉडी, इसका डेरिवेशन है, एक रिजिड बॉडी हमने कंसीडर की है। ओके, उसका मास m और जो वो रोटेट कर रहे हैं तो उसका एंगुलर वेलोसिटी था ओमेगा, ओमेगा इमेजिन कर रहा है। इसके बाद जो बॉडी है वो बॉडी में बहुत सारे पार्टिकल्स है, n number of particles का, उनका मासेस है m1, m2, mi and dash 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 mn, इतने सारे बहुत पार्टिकल्स है। और वो एक्सिस ऑफ रोटेशन से r1, r2, ri dash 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 rn इतने डिस्टेंस पे वो सिचुएटेड है। और इसके बाद इसका अगर वो एक्सिस ऑफ रोटेशन से रोटेशन कर रहा है तो लीनियर वेलोसिटी सबका अलग रहेगा। इस तरह से ये फिगर है, ये फिगर आप अगर ड्रॉ करोगे तो इसके बाद एक पार्टिकल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम डिटरमाइन करेंगे। इसमें से एक पार्टिकल का, खाली m1 particle का angular moment, sorry moment of inertia है, angular momentum हम डिटरमाइन करेंगे। तो इसकी वेलोसिटी क्या रहेगी, क्योंकि each and every particle is situated at a different distances from axis of rotation, so linear velocity of each and every particle is different, यानी कि हर एक पार्टिकल की लीनियर वेलोसिटी अलग रहेगी। अगर इन सबकी लीनियर वेलोसिटी अलग रहेगी तो हम क्या करेंगे, उसको v1 equals to r1 omega करेंगे। v1 equals to r1 omega है, लीनियर वेलोसिटी है, तो linear momentum of particle of mass m1, linear momentum determine करेंगे। तो लीनियर मोमेंटम डिटरमाइन करने के लिए आपको p equals to m v है, तो p equals to m v है, तो हम यहां लिख देते हैं p1 equals to m1 v1, क्योंकि फर्स्ट पार्टिकल का है। फर्स्ट पार्टिकल का डिटरमाइन करने के बाद ये रहेगा m1 r1 omega, m1 r1 हो गया ओमेगा, क्योंकि v की वेलोसिटी आपको v का इक्वेशन मालूम है आपको, r1 omega है। r1 omega होने के वास्ते अगर आप ये v की कीमत यहाँ देते हैं तो इस तरह से इक्वेशन आएगा। <coughs> ओके ओके, चलो तो आगे क्या है, P1 equals to m1 r1 omega है। तो <clears throat> इनका बाद में क्या है, देखो L1 बोले तो angular momentum, angular momentum ये रहा linear momentum. Angular momentum determine करने के लिए शुरू में मैंने आपको एक इक्वेशन दिया है, R into P, R into P आता है तो P की वैल्यू हम इधर लिख देते हैं। तो P की वैल्यू यहां लिखने के बाद क्या आएगा, L1 equals to R1 M1 R1 omega, इस तरह से आएगा। लेकिन ये R1 और R1 दोनों का प्रोडक्ट होगा। प्रोडक्ट होने के बाद ये आएगा L1 equals to M1 R1 square into omega आएगा। ओके, ये रहा एक पार्टिकल का, यानी कि M1 particle का रहा। This is the angular momentum of M1 particle. इसके बाद हम क्या करेंगे, all particles of rigid body are situated at different distances, so M2 particle का angular momentum हम डिटरमाइन करेंगे। तो M2 का क्या रहेगा, M2 R2 square omega. इसके बाद MI particle का, MI M I particle का, एम आई पार्टिकल का angular momentum रहेगा L I M I R I square into omega. उसके बाद रहेगा एम एन पार्टिकल का angular momentum. तो एम एन पार्टिकल का क्या रहेगा, तो M L N M N M N R N square omega, इस तरह से आएगा। ओके, तो आपको पता है शुरू में मैंने आपको आपने काइनेटिक एनर्जी डिटरमाइन की है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिटरमाइन किया है, उसी तरह से यहाँ भी उसी तरह से सेम स्टेजेस है, सेम स्टेप है। तो हम क्या करेंगे, angular momentum of rigid body equal to sum of angular momentum of all particles, सब पार्टिकल का angular momentum की हम एडिशन करेंगे, बेरीज करेंगे, कॉम्बिनेशन करेंगे। तो सबके लिए ये क्या रहेगा, L equals to common है, L equals to L1 plus L2 plus dash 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 plus Li plus dash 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 Ln रहेगा। तो सबकी वैल्यू अगर आप यहां लिख देते हैं तो आगे आ सकता है L equals to M1 R1 square into omega plus M2 R2 square omega plus dash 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 Mi RI square omega into MN RN square omega. Okay, और एक बार रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों, वीडियो को लाइक तो किया है ना, लाइक करिए, क्योंकि इतना आप देख रहे हैं तो देखते वक्त लाइक भी कीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। क्योंकि सही में मैं सही पढ़ा रहा हूँ, अच्छा पढ़ा रहा हूँ या अच्छा नहीं पढ़ा रहा हूँ, यानी कि आपके लाइक के ऊपर मुझे समझता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, मेरी जो मेहनत ले रहा हूँ मैं जो कष्ट कर रहा हूँ ये आपके लिए या बोले किसी के लिए ना हो, लेकिन जो कुछ भी कर रहा हूँ ये अच्छा लगता है तो लाइक करना ना भूले दोस्तों। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कमेंट करके भी आप बता सकते हैं कि मेरा वीडियो लाइक हो रहा है, आपको पसंद आ रहा है, कुछ डिफिकल्टीज है, कुछ कुछ क्या है, सो आप कमेंट कर सकते हैं। ओके, तो इसके बाद <clears throat> L equals to, ये देखो सबकी वैल्यू लिखेंगे और ये ओमेगा कॉमन ले लेंगे हम, क्योंकि यहाँ भी एक ओमेगा है, यहाँ भी एक ओमेगा है, इधर भी एक ओमेगा है और इधर भी एक ओमेगा है। <coughs> तो क्या करेंगे हम, इधर ओमेगा कॉमन ले लेते हैं। ओमेगा कॉमन लेने के बाद L equals to M1 R1 square M2 R2 square M I R N square M N R N square और ये रहेगा ओमेगा कॉमन। तो हम क्या करेंगे, इनका सबका समेशन करेंगे। तो इस तरह से ये समेशन आएगा, L equals to summation of M I R I square into omega. तो ये summation of M I R I square बोले तो ये रहेगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया, इस तरह से ये रहा मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया लेने के बाद इस तरह से हम लेंगे L equals to I omega, यानी कि इस तरह से इसके लिए हम लेते हैं I और ये बाकी का ये रहा ये ओमेगा। <coughs> तो इस तरह से ये रहा टोटल angular momentum. ओके, तो दोस्तों इस तरह से मैंने angular momentum is equals to M I into angular velocity, means angular momentum is equals to product of moment of inertia and angular velocity. तो दोस्तों इस तरह से मैंने आपको पढ़ाया है। अगर कुछ डाउट है तो मेरे साथ डिफिकल्टी आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, मुझे बता सकते हैं कि मैं आपको क्या डिफिकल्टीज है वगैरह। ओके, अभी मैं आपके देखता हूं कि क्या क्या कमेंट्स वगैरह आए हैं। वीडियो यहाँ भी बदल गया है, आपका भी बदल गया होगा, आपको भी दूसरी नोटिफिकेशन आई होगी शायद। ओके, देखो पार्थ पुणेकर है, hi hello. Pandharinath Kadam, okay best number, thank you. Sanjay Suryavanshi sir please wait for screenshot please. Okay, screenshot आप आपके मोबाइल को पॉज कर सकते हैं। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आपके मोबाइल पे ऊपर आप जैसा पॉज करो, उसे पॉज करो थोड़ा, और पॉज करने के बाद वो स्टॉप हो जाएगा, उसके बाद आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और आगे चलने के मोबाइल के ऊपर स्क्रीन के ऊपर इस तरह से 3-4 बार अगर आगे आओगे तो एक टैप के लिए वो 10 सेकंड से आगे जाता है। 4-5 बार 5 बार करोगे तो 50 सेकंड से आगे चलता है, इस तरह से, यानी कि आपका ले सकते हैं। ओके, उसके बाद ठीक है, नहीं तो हम क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट के लिए 1-2 सेकंड भी ठहर सकते हैं, एक 4-5 सेकंड ठहरेंगे बाद में। ओके, उसके बाद Nagnath Gurme genius teacher, thank you. Rita Chauhan like किया सर, सबका तो लाइक आना चाहिए, बहुत सारे बच्चे करते हैं, कभी नहीं करते, इतने सारे बच्चे देखते हैं, इतना सारा व्यूज आता है, लेकिन लाइक क्यों नहीं करते ये भी समझ में नहीं आ रहा कभी कभी मुझे लगता है कि मैं अच्छा नहीं पढ़ाता हूँ, शायद आपको पसंद नहीं आता। अगर आपको पसंद आता तो लाइक कर देते आप। मुझे लग रहा है कि आपको लाइक नहीं हो रहा, आपको पसंद नहीं आ रहा, लाइक क्यों कर, जो कौन लाइक करता है, जिसे पसंद आता है वो लाइक करता है। अगर आपको पसंद नहीं आता तो आप लाइक क्यों करेंगे, बराबर है ना ये भी। ओके, रूपाली काळबेरे खूप छान sir. Okay, Patil Julme like KIA sir. Okay, Kiran Supare nice sir. Jitendra Yewale hi. Okay, hi hello. Okay, Sanjay Suryavanshi okay sir. Priya Lanjwar hi. Sarish Joshi hi. Okay, Vijay Shinde sir NEET CET JEE चे एक्झाम्पल घेणार आहेत का? हो, चॅप्टर संपल्याच्या नंतर हे एक्झाम्पल घेणार आहे. त्यानंतर Gajanan Athawale nice teaching sir, thank you. Rupali Shinde excellent sir, thank you. Okay, Pratik Julme NEET के क्लास कब लेते <clears throat> रहते हैं सर? ओके, <clears throat> इसके बाद एक्सेलेंट टीचिंग, धन्यवाद। पूजा चौधरी सर लाइक किया है और सब्सक्राइब किया है, बेल भी दबाई है। ओके, लाइक करो, बेल दबाओ, सब्सक्राइब करो, ये आपके लिए है, आपके लिए। अगर आपको वीडियो चाहिए, आपको पसंद आते हैं, आपको बार बार देखना है, मेरे साथ पढ़ना है, लर्निंग करना है, तो आपको सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाना जरूरी है, नहीं तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा और आपसे वीडियो छूट सकता है। ओके, तर मित्रांनो अशा स्वरूपामध्ये आपण हा बीट इथे घेतलेला आहे. जो बाकीचा जो पॉईंट आहे तो उद्याच्या पिरियडमध्ये आपण घेऊया. मग आज इथं थांबायचं का आपण सर्वांनी? सांगा. We can stop here. Okay sir, rigid body म्हणून कागद घेता येतो का? रिजिड बॉडी प्लेनमध्ये पेपर असेल तर घेता येईल, तो मोडता कामा नये, हलता कामा नये, डिस्टन्सेस बदलता कामा नाही आहेत. खपट चालेल पण पेज नाही चालणार. Okay, how does this come? L equals to P R P sine theta. Okay, body का रोटेशन दिया है हमने, उस बॉडी का रोटेशन करते वक्त वो एंगल हम इमेजिन करते हैं. Okay, thanks for best teaching. धन्यवाद मित्रांनो. तर अशा स्वरूपामध्ये आज आपण हा लाईव्ह सेशन घेतलेला आहे. Okay, Pooja Chaudhari, I जो wish sir. Okay, Geeta व <clears throat> Bhosge. Okay, हा, तर आपण या ठिकाणी थांबूयात. आपण तुम्ही सर्वांनी मला तुमची सेवा करण्यासाठी, तुम्हाला टीचिंग करण्यासाठी मला संधी दिला, त्याबद्दल मी तुमचा शतशः ऋणी आहे मित्रांनो. आणि आपण माझ्यावर विश्वास ठेवलात हे सर्वात महत्त्वाची बाब आहे. तुमचा मी 1 तास घेतला, पाऊण तास घेतला, निश्चितच तुम्ही मला दिलात, त्याबद्दल मी धन्यवाद. आणि परंतु तुम्ही मात्र कंटिन्यू येत चला, निश्चितच आपण व्यवस्थितरित्या तुम्हाला मी कंटिन्यू पूर्ण सिलेबस घेणार आहे. उद्या दुपारी केमिस्ट्रीसाठी दुपारी 2 वाजता आपण सर्वजण भेटूया. सोल्युशन चॅप्टर चालू आहे, सोल्युशन चॅप्टरची मी टीचिंग चालू आहे दुपारी 2 वाजता. सर्वांनी चॅनल सबस्क्राईब करा, बेल आयकॉन दाबा, व्हिडिओला लाईकसुद्धा करा. आणि सर्वात महत्त्वाची बाब म्हणजे प्रत्येक विद्यार्थ्यांनी कमीत कमी 5 मुलांना सांगावं अशी माझी रिक्वेस्ट आहे. किती जणांना? जे सध्याला लाईव्ह आहेत त्यापैकी कमीत कमी प्रत्येकाने 5 विद्यार्थ्यांना उद्यापासून जॉईन व्हा म्हणून सांगायला हरकत नाही. प्रत्येकाने 5 जणांना सांगा. प्रत्येकाने जर 5-5 जणांना जर सांगितलं तर सर्वांचे फायदे होतील. ते तुम्ही पुण्य करतायत मित्रांनो. मला ते 5 जॉईन झाले म्हणजे काही पैसे भेटतायत अशातला प्रकार नाही, पण तुम्हाला पुण्य मिळेल, कारण का ते चांगला अभ्यास करतील, त्यांना चांगल्या प्रकारचे मार्क्स भेटतील आणि ते उद्या म्हणतील की अरे वा, तू मला एवढ्या चांगल्या चॅनलच्या बाबतीत माहिती दिलास, त्याबद्दल मी तुझा शतशः ऋणी आहे आणि एवढं मोफत शिकायला भेटतंय, या एवढं मोफत शिकायला तुझ्यामुळं भेटतंय हे तुम्हाला म्हणतील. त्यामुळं कमीत कमी 5 विद्यार्थ्यांना सांगणार का सांगा. उज्ज्वला पाटील 11वीचे 11चा दररोज एक व्हिडिओ अपलोड करणार आहे मी, एके दिवशी फिजिक्स, एके दिवशी केमिस्ट्री. ओके, जनरल टॉक आपण पुन्हा करूया. आता फक्त thanks for you guidance sir. Okay, धन्यवाद, thank you so much. उद्याला सर्वजण प्रत्येकजण 5-5 विद्यार्थ्यांना सांगा, 5-5 विद्यार्थ्यांना, 5-5 जणांचा मदत करा, 5 जणांना. ओके, तर आजच्यासाठी आपण इथंच थांबूया मित्रांनो. उद्याला दुपारी भेटूया 3 वाजता. तोपर्यंत जय हिंद, जय भारत, बाय बाय. उद्या दुपारी 2 वाजता, सॉरी किती म्हटलं मी, 2 वाजता, 2 वाजता, उद्या दुपारी 2 वाजता. Bye bye.